आज हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर थर्टीन। आप लोग डेट डाल देंगे, पहले इसे अच्छे से लेबल कर लेंगे। हिंदी विषय की है, एट्थ क्लास की, नाम, अपने टीचर का नाम सब आप लोग लिख लेंगे। आज आपकी ये कौन सी worksheet आई है? चिट्ठियों की अनूठी दुनिया, है ना। और इसी के साथ आपकी दूसरी worksheet जो आई है वो किस चीज़ की आई है, चलिए उसको भी देख लेते हैं। आज आपकी मैथ्स की worksheet आई है, ठीक है। तो मैं दूसरे उसमें बनाऊंगी मैथ्स की भी worksheet को, तो आप लोग उसको भी ले लेंगे। इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए क्या लिखा है, चिट्ठियों की अनूठी दुनिया। ये हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, इसको ही आगे कंटिन्यू कर रहे हैं कि किस तरह से पहले ज़माने में चिट्ठियों का इतना महत्व था और धीरे धीरे जिस तरह से चेंजेस आते गए चिट्ठियों का महत्व भी कहीं ना कहीं कम होता गया, है ना। क्या लिखा, वास्तव में पत्र किसी दस्तावेज से कम नहीं है, यानी जो पत्र हैं वो हमारे एक दस्तावेज का काम भी करते हैं, यानी वो एक सबूत के रूप में भी मान लिए जाते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसमें जो लिखाई वगैरह होती है उससे पता चल जाता है कि ये किसने लिखा है। पंत के दो सौ पत्र, ठीक है, बच्चन के नाम और निराला के पत्र हमको लेखीय हैं। कहा था, कहा तथा पत्रों के आईने में दयानंद सरस्वती समेत कई पुस्तकें आपको मिल जाएंगी। ये सारी पुस्तकें जो हैं ये आपकी पत्र की पुस्तकों के बारे में बताया गया है कि ये वो पुस्तकें हैं जो पत्रों को एकत्रित करके बनाई गई, ठीक है। तो अब ये देखें यहाँ क्या लिखा है आपका, कहा जाता है कि प्रेमचंद खास तौर से नए लेखकों को बहुत प्रेरक जवाब देते थे। प्रेरक माने क्या होता है, जिससे वो मतलब खुश हो सके, जिससे उनको हिम्मत मिले, है ना। और जवाब देते थे, और जो जवाब देते रहता था उन पत्रों के जवाब में वो बहुत मुस्तनद रहते थे, ठीक है। इसी प्रकार नेहरू और गांधी के लिखे गए रविंद्रनाथ टैगोर के पत्र भी प्रेरक हैं। तो अब कहते हैं मुस्तनद रहना यानी एक बात पे पक्के डटे रहना, ठीक है। और उसके बाद यह लिखा है नेहरू और गांधी, इनके जो पत्र हैं वो भी हमें मिलते हैं किसके नाम पे, रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पे मिलते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। अब उसके बाद क्या लिखा है, इसी प्रकार नेहरू और गांधी के लिखे गए उनके पत्र मिलते हैं महात्मा गांधी और कवि के, महात्मा गांधी और कवि, है ना, इसके नाम से भी एक महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के बीच सन उन्नीस सौ पंद्रह से इकतालीस के बीच में जो भी जो भी पत्रचार हुआ था, यानी कि पत्रों की जो बातें इधर से उधर हुई थी पत्र के ज़रिए, उनका जो संग्रह है वो भी प्रकाशित हुआ, जिसमें बहुत से नए तथ्यों और उनकी मनोदशा का लेखा जोखा मिलता है। यानी ये किसके बीच का पत्र है, देखिए ये महात्मा गांधी और कवि नाम की एक किताब है जिसमें महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के बीच की बातें हैं, कब से कब तक, उन्नीस सौ पंद्रह से उन्नीस सौ इकतालीस तक की, ठीक है। यह प्रकाशित हुआ था जिसमें बहुत सारी नई तारीखों के बारे में यानी हिस्ट्री के बारे में हमें पता चलता है। अब क्या लिखा है, पत्र व्यवहार की परंपरा भारत में बहुत पुरानी है, यानी पत्र का आना जाना आदान प्रदान ये भारत में बहुत पुराना है, पर इसका असली विकास आज़ादी के बाद ही हुआ, यानी इसका जो असली विकास हुआ यानी डेवलप्ड हुआ ये कब हुआ, आज़ादी के बाद हुआ। तमाम सरकारी विभागों की तुलना में सबसे ज़्यादा गुडविल डाक विभाग की है। यानी सबसे ज़्यादा जो मतलब इसमें अच्छा काम किया है वो किसने करा है? जो भी सरकारी विभाग थे सबसे ज़्यादा जो तरक्की हुई वो किसमें हुई? डाक विभाग में हुई। इसकी एक ख़ास वजह ये भी है कि ये लोगों को जोड़ने का काम करते हैं, घर तक घर तक इसकी पहुँच है। यानी क्या है, जो सिर्फ एक डाक ही ऐसी चीज़ है जिसकी पहुँच घर घर तक है, जो एक दूसरे को जोड़ने का काम करता है। संचार के तमाम उन्नत संसाधनों के बाद भी चिट्ठी पत्री की हैसियत बरकरार है। यानी इतनी उन्नति हुई, इतनी तरक्की हो रही है, उसके बावजूद भी चिट्ठी और पत्री की जो हैसियत है वो आज भी बरकरार है। शहरी इलाकों में आलीशान हवेलियाँ हो या फिर झोपड़पट्टी में रह रहे लोग हो, ठीक है, दुर्गम जंगली से घिरे गांव हो या फिर बर्फील के बीच यानी बर्फीली पहाड़ों के बीच में रह रहे पहाड़ी लोग हों, समुद्र तट पर रह रहे मछुआरे हों या फिर रेगिस्तान की ढाणियों में रह रहे लोग, आज भी खतों का ही सब यानी जो भी ख़त है उनका क्या है, सबसे अधिक बेसब्री से इंतज़ार होता है। यानी किसी भी चीज़ का इस तरह से इंतज़ार नहीं होता जितना बेसब्री से इंतज़ार ख़त का होता है। एक दो नहीं, करोड़ों लोग ख़तों के और अन्य सेवाओं के लिए रोज़ भारतीय डाकों के दरवाज़ों तक पहुंचते हैं। और इसकी देखिए अब क्या है, ज़रूरी नहीं है कि आपकी मम्मी आपको ख़त भेजें या पापा आपको ख़त भेजें तो वही डाक खाने से आते हैं। अक्सर आपके बहुत सारे मेल वगैरह होते हैं जो आपके डाक खाने के थ्रू ही आते हैं, है ना। अब जैसे कि मान लीजिए आपने क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करा तो वो भी डाक के थ्रू आएगा, मान लीजिए आपने चेक बुक के लिए अप्लाई करा तो वो भी डाक के थ्रू आएगा, है ना। तो इस तरह से बहुत सारे काम है। मान लीजिए आपने टॉप करा तो वो भी डाक के थ्रू स्कूल वाले भेजते हैं कि भाई आपके बच्चे ने टॉप करा है। तो इस तरह से क्या है कि ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ निजी कामों के लिए, बल्कि जो सरकारी काम होते हैं उनके लिए भी डाक का इस्तेमाल बहुत ज़ोरों से होता है। ठीक है, वही कहना है कि एक दो नहीं हज़ारों लोग इस सेवा का रोज़ रोज़ उपयोग करते हैं और इसकी बहुआयामी भूमिका नज़र आ रही है। यानी जो ये इस तरह से बहुत मेहनत का काम है और हर तरफ फैला हुआ है, किसी एक वे में नहीं है, हर वे में फैला हुआ है, ये चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं। दूर देहात में लाखों गरीब घरों में चूल्हे मनी ऑर्डर अर्थव्यवस्था से ही जलते हैं। अब आपको पता है ये मनी ऑर्डर क्या होता है? तो ये मनी ऑर्डर कैसे भेजा जाता है? मान लीजिए जैसे मैं अब दिल्ली में रह रही हूँ, है ना, और मेरे घर वाले कहीं गांव में रह रहे हैं, तो अब मैं यहाँ पे जॉब करके जो भी सेविंग्स करूँगी, जो भी मेरी इनकम आएगी, उसको मैं मनी ऑर्डर के थ्रू अपने गांव भेज दूँगी डाक के ज़रिए। ठीक है, अब क्या वो वहाँ मिलेगा, वो बैंक में जमा करेंगे और उसके बाद उनके पैसे आ जाएंगे। तो क्या है, ये भी तो एक काम डाक के थ्रू ही हुआ। तो वही कह रहे हैं गाँव या गरीब बस्तियों में चिट्ठी या मनी ऑर्डर लेकर पहुंचने वाले डाकिए को देवता यानी देव रूप के उसमें देखा जाता है। क्यों देखा जाता है? क्यों? क्योंकि ये भगवान के डाकिए, यानी कि अब भाई बताइए किसी के पैसे से किसी का घर जलेगा तो वो जाहिर सी बात है ना कि वो खुशी होगी कि भाई हमारे घर में चूल्हा जल रहा है। अगर वो मनी ऑर्डर नहीं आता बेचारे भूखे बैठते। हम्म।
तो अब जो उसको लेने के आने वाला है तो उसे क्या कहा जाता है? देवदूत कहा जाता है, यानी भगवान का भेजा हुआ एक फरिश्ता। अब यहाँ देखिए शब्दार्थ दिए गए हैं, इसको आप लोग पढ़ लेंगे। उसके बाद यहाँ लिखा है कि अब गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो अब पहला प्रश्न दिया गया है, इस गद्यांश में पत्र पर आधारित किन किन पुस्तकों का जिक्र किया गया है, यानी ऐसी कौन सी ऊपर पुस्तकों का नाम लिए गए हैं जो पत्रों को एकत्रित करके बनाई गई है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे कि पंत के 200 पत्र बच्चन के नाम और इसके अलावा निराला के पत्र हमको लेखिए हैं, ठीक है। ये जो पत्र हमें मिलते हैं, ये देखिए दयानंद सावित्री जो, सरस्वती जो है, इनकी कुछ पत्र हैं जो हमें पुस्तक के रूप में मिलते हैं और इन्हीं का ही यहाँ पे जिक्र आया है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब आप यहाँ से दूसरा क्वेश्चन लिखेंगे, महात्मा और कवि नाम से किन के बीच का पत्र आचरण संग्रहित के रूप में प्रकाशित हुआ है और ये पत्र आचरण कब हुआ था, यानी ये जो किताब है महात्मा और कवि के नाम से, ये किसकी पत्र आचरण है, यानी किसके पत्रों के द्वारा बात है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं और ये कब का किस बीच से किस बीच तक की बात है। तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग। इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे महात्मा गांधी और कवि, ये जो महात्मा और कवि के नाम से जो पुस्तक है, ये नाम, ये पुस्तक महात्मा गांधी और रविंद्रनाथ टैगोर के जो पत्र आचार हुए, यानी पत्रों के जरिए जो बातें हुई कब से कब तक, 1915 से 1941 के बीच में, उसको इकट्ठा करके प्रकाशित किया गया है, ठीक है। जिसका क्या नाम रखा गया, महात्मा और कवि, क्योंकि महात्मा गांधी महात्मा थे और रविंद्रनाथ टैगोर जी जो है वो एक कवि थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपका यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन है, डाकिया को देवदूत के रूप में क्यों देखा जाता था? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि उनको देवदूत के रूप में क्यों देखा जाता था। आंसर यहाँ से लिखेंगे, दूर देहात में लाखों गरीबों गरीब घरों के चूल्हे जो है वो मनी ऑर्डर की अर्थव्यवस्था से ही चलते हैं, इसलिए गांव में या किसी गरीब बस्ती में जब कोई चिट्ठी या मनी ऑर्डर लेके पहुंचता है तो उसे, उस डाकिए को देवदूत के रूप में देखा जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई भगवान ही तो है जो हमारे अच्छाई और बुराई को समझता है और हमारी हर परेशानी को समझता है ना। तो अब वही लोग जो है वो पैसे लेके आ रहे हैं तो ऐसा लगता है कि भगवान ने उनको अपनी तरफ से भेजा है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन लिखा है, लोगों को जोड़ने का काम कौन करता है और कैसे करता है? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कि कौन करता है और कैसे करता है। अब इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, लोगों को जोड़ने का काम डाक विभाग करता है, ठीक है। वही एक ऐसा है जो एक व्यक्ति की चिट्ठी दूसरे व्यक्ति तक ले जाता है, जिसकी रिसाई घर घर तक है, ठीक है। तो आप इसका आंसर यहाँ से यहाँ तक पूरा लिख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन लिखा है कि इस पाठ के आधार पर और वर्तमान स्थिति के अनुसार लिखिए कि चिट्ठी या पत्र लोगों को जोड़ने का काम कैसे करते हैं। चलिए इसका आंसर देख के वीडियो को फिनिश करते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि अगर हम पाठ के आधार पे बताएं तो उस ज़माने में लोग मनी ऑर्डर या रिश्तेदारों के साथ पत्रों के द्वारा जुड़ते थे, लेकिन आजकल जो है कोई भी अपने रिश्तेदारों वगैरह को इस तरह से पत्र नहीं लिखता है। आज केवल ऑफिस, स्कूल या फिर कोई सरकारी काम के लिए ही पत्र का प्रयोग किया जाता है। कहीं कहीं पे ऐसा है कि हम आज भी पत्र लिखते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है इन्हीं कामों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो मैंने लिख दिया। चलिए तो आज की worksheet को खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.